ड़ोलो दव नालो दवन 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 आ Yaa Yaa कि अच्पर के साड़ी च्छे बजे और हम लोग पूचे अभी शेगाओ हम लोग बैटे थे नावजी वान एक्सप्रेस में चार-बीस को और आप जाएंगे हम दर्शन के लिए चलिए हम लोग निकलते हैं अभी गजा नमारत की दर्शन के लिए आज प्रकट दिने तब बहुत बीड़ोंगी तो देखते हैं हम लोग बीच रास्ते में रुख गये हैं क्योंकि दोनों बाई गये लेटरी अक्षे भई आ गया है रोशन भाई के वेट कर रहे हैं रोशन सर भी आ गया है इतना टाइम लगा दिया भाई अभी जाते हैं मंदिर के और मंदिर के और रेल्वे स्टेशन से मंदिर लगबाग आधे किलो मेटर की दूरी पर है हम दे रिक्षानी की फैदली जा रहे हैं एंज्वाइ करते हुए रास्ते में कैंटिंग देख रहे हैं चाय भी ने के लिए पर कैंटिंग दीखने रही है मंदिर के और जा रहे हैं पर मालूम ने लाइन कितनी बढ़ी है तो च्योंकि आजे प्रकटिंग लाइन बहुत बढ़ी है क्योंकि आए रहे हैं प्रकटिंग देख रहे हैं आजे प्रकटिंग देख रहे हैं आजे रहे हैं अक्षे सवर के पिच्छ एक लड़का लगाता है उसने के दिया मस्कों क्योंकि लड़ी है के बढ़ी है ग्रणिय के लड़ी कुपक है कर दो कर दो कर दो अब दो अब लग अभी घड़े हैं मापदात के लाइन में मापदात के लिए कितने भए फूल है अभी नाइन बजी जबाए तक दो शूरो हता है अब बजी आए अज एक गंडा टाइम हा है क्योंकि बाहर दोत मिलेती है वह दर्शन करके आये तो उन्होंने बता है कि दर्शन के लिए लगबख 6 या 7 गंटे लगते है आठ गंटे लगते है इसलिए हमने डिसाइट कि आये कि पहले थाना काल देते है बात में दर्शन करते है झाल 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 बढ़िया खाना है शेगाव रेशे खाने काटना आपको पहीं नहीं मिलेगा शेगाव में आई है वोजेश खाने का लुप फूट आई है बूट युजवाद है आई चाहत तो जवना है तो सस्य हो है शेम बढ़िया एक नंबर या एका जवड़े शेगाव लाइन लगबक तीन किलो मेटर तक है और आभी लगेंगे पाच च्छे गंटे मावली की लिला आपक लंबा सपर है वावा क्या कजेसा ठग गए गया आभ अभी टो अब ऑचि लगए बाइट लिगे जाना थे आद यार टो शेंगे वाय सो अवसिवाद की बहुजें इस च मिए यह सकने के किलो अटने कट गोगने आटना बचन जाया इन का आणि ड कर दा या जा शेड़े आ तर्सने किलो या जार्या थन काल अठता दी जांटतो आपको जी बनता है कि आमी आधी जवन के लिए नंते दर्शन ग्यूंग रहा लो नहीं आता सा मत मिलूं कार्शन निवत मत हम लोग पाउली के दर्शन के लिए और हम यह पासेज दी गई है इसमें लिका है दर्शन रांगे चा सुवेस्ते करी था अभी हम चलती जलते दो किलो मिटर तक आ गए है अभी रागया इसरी थाउजन मिटर हैनी एक किलो मिटर और एक किलो मिटर के बाद हम जाएंगे माउली की दर्शन के लिए माई लोग थक गए है नीचे बढ़के है समचन खळहा नी माई खळारा है जो भाँ चा आशब हो кварात्तों माई शर्यगों करते है और ता चांटे खळह अगया जाा प्रांडों कंटी इन ना हम करते है उर्ड को खळारा नो है इन बच्छ थे खळा काना है करा दें भीजाए जग geri Cityर घृट जैंके अ करें पहर तूटटो टाऊ है इसलिए लेकल बाइस हम घ्रा जाए तया सिर्थ के बड़ा हुआइए मेड ज्सकानटी में पहर तूटे। … टॉट जयके पाट जएए को मुन्दै यह हम था बत्रबब इसके लिए आया है वाज गंडे खड़ा रहा है केसआ के लिए अच जाताले बनना है अए उसके समासूल भाते हैं वह सेफ़्स कर रहा है तेलिक्राम की चैनल पर बढ़ रहा हो, क्वेशन आंजर की प्राक्टिस कर रहा हूं, इतना पड़े ही आजी है और आम लोग खाली फिली टाइम पास कर रहे हैं माराथ कर दाम कलावा कर रहे हो, गजानना, गजानना, ऐधा कर रहे हैं बई बख्ती करेंगे, तो भी शुक्ती आएंगी, चलो आगे, खालो गजानना, गजानना, अबी शेगाओं में बहुत अच्छी सुईदा हो गई है बख्तो के लिए लाइन में लगने के लिए फ्लाइवर बनाए है, पहले तो फ्लाइवर नहीं थे, तो दूप में खड़ा रहना पड़ता था, चार पाच गंटे के लिए, अबी फ्लाइवर आप देख सकते हैं, उपर से शेट भी है गुणा के लिए फ्लाइवर नाश्ता और दो बार चाई मिलिया है, तो टिंचे नहीं है, आप पाच गंटे कड़े रहना पड़े, अच्छी गंटे कड़े, कुछ भी तब्लिक में नाश्ता है, और चाय भी है, नाश्ता भी है, पानी है, बैटने के लिए जगा भी है, आ अच्छे 200 मिटर और मनिर के अंदर इतना ही घुमना पड़ेंगा बाद में दर्शन होगा अब लोगों का दर्शन होगा है दर्शन के लिए आमको लगे है चार गंटे चार गंटे लगे टे बहर दर कर दे पर अच्छा लग रहा है तता अच्छा लगे आधाख्यान वी ठागर अच्छान नहीं जर्पर ने वादने जर्पर अच्छान लिया तो नियुक्価ाल लगे अब अहलें तोरहे ही अच्छा बलिगेर वहां कि आप लिगो डूड़ा कर दो कि अधनियर टो कि अपक लोग क पर चूर कि अधनियर बुक आपकश नपकश नपइब बंट हमें मुवा थे लुकर्पोराइएए नज़ा दो लाएएएड़ानों प्रोड्य ज़िए युछ demand कि आधि करने और शाम को लिए रात रात हो जाएंगे उनको आठ बजेंगे अब टामिंग कम हो गया दो डाई गंडी ऐसे प्रेंटे में दर्चन हो जाएंगा और राप्तुक को से कड़िस आएंगी फिलाब देर रात में गाली बारा एक बजे हैं जरब से आएगे आए बारा एक बजे वे आसे शेगाउस से निकलेंगे और वह पूचेंगे अमराउती का पूचिंगे चार पाच बजे अमराउती पूचिंगे और अमारे दोस्त जाविध पतान की शाधी है वह शाधी अटेंड करेंगे और बाद में निकलेंगे नाठपूर के लिए शाम की वक्त तभी हो जा रहे है गजान महराज की दर्शन के लिए जै गजान झाल झाल